कि हरा दोस्तों मेरी गॉल्ड एसे जगह में उकता है जहां पर फुल सनलाइट आती हो और मेरी गॉल्ड अधिक से अधिक गर्मी वाली जगह को भी बरदास कर सकता है मेरी गॉल्ड जो होते हैं वो ड्राउट टोल्रड होते है मतलब कि कम पानियवाली कंडिस्न को भी जैल सकते हैं इस तरह कि मेरे गॉल्ड को अफरेकट मेरी गॉल्ड का आ जाता है उसी प्रकार से एक फ्रेंच मेरी गॉल हूँ होते हैं जो कि ओबर वाटरिंग को भी बरदास कर सकते हैं मेरी गोल के लिए मिट्टी ऐसे हैनी चाहिए जिसमें कि ना तो ज्यादा फर्टलाइजर हो ना ही कम फटलाइजर हो और वो मिट्टी वेल ड्रेंड होनी चाहिए जिससे की पानी आसानी से रिस्क के नीचे से निकल जाए मेरी गोर्ड को ज़्यादा देखभाल के अखसता नहीं पड़ती है और ये पैस्टी फ्री प्लांट्स होते हैं मतलब कि इन में पैस्टिस साइट नहीं लगते हैं मेरी गोर्ड को बोने के लिए आप सबसे पहले मिट्टी की उपर कोको पीट की एक पतली प्लेयर बना दे उसके बाद कोको पीट को एक मिस्टर वाटर मिस्टर से या स्प्रे बोटल से इस पेस पेक करें और उसके बाद उसे अपने हलके हाथों से प्रेस करें उसके बाद मेरी गोर्ड के सीट को लें और उने एक एक करके एक दूरी पर लगाएं उसके बाद फिर से कोको पीट ले और उन शीट के ऊपर कोको पीट की एक और लेयर बना दे उसके बाद फिर से इस प्रेय बोटल से उसमें पानी का हलका सा छटकाओ करें और अपने हाथ उसे प्रेस करें प्रेस करने के बाद आप उसके बाद आप उसे सनलाइट में रख दे देखे दोस्तो मैंने कुछ दिनों पहले मेरी गोल्ड के सीट लगा थे और आप देख सकते हैं ये जर्मिनेट हो गए हैं तो आप भी इसी तरह से सीट लगाएं तो जल्दी से जल्दी जर्मिनेट जरूँ दोस्तो अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो के लाइक दे और चैनल को सब्सक्राइब करें ठेंक्यू